मनीष कश्यप के मामले में बड़ा अपडेट आ रहा है मदुरई से। सभी लोगों को मैं जानकारी बता देना चाहता हूँ, बिहार के तमाम जो नौजवान साथी जो प्रतीक्षा कर रहे थे कि तीन तारीख को मनीष कश्यप बिहार आएंगे, उनके लिए थोड़ा दुख वाला खबर है कि वो अभी बिहार नहीं आ रहे हैं। और इसमें बड़ा अपडेट यह आ रहा है कि जैसा कि आप देख रहे हैं, इनको आज कोर्ट के बंद होने के वजह से कि किसी प्रक्रिया के वजह से इनको जज साहब के डेरा पर यानी कि उनके आवास पर इनको वहाँ पे उपस्थित किया गया, हाजिर किया गया, जहां से सुनवाई करने के बाद, सारी प्रक्रिया को देखने के बाद वहां के जज साहब ने इनको बुधवार तक के लिए, यानी कि बुधवार तक के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इनको बुधवार तक के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। और उसके बाद तत्काल कल जो है, कल फिर से तमिलनाडु पुलिस सात दिनों के लिए रिमांड के लिए कल अर्जी डालने वाली है मदुरई कोर्ट में। तो देखना यही होगा कि क्या पता है कि मदुरई कोर्ट जो के जो जज साहब हैं इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि डिनाई करते हैं। अगर डिनाई कर दिए उन्होंने, अगर मदुरई कोर्ट के जज साहब इस मामले को, इस चीज़ को, इस तमिलनाडु पुलिस के, का जो रिमांड का जो आवेदन है उसको अगर डिनाई कर देंगे तो हमें लगता है कि कल ही शाम को वो बिहार आ सकते हैं या परसों बिहार आ सकते हैं। लेकिन अगर उसको एक्सेप्ट करते हैं सात दिनों के रिमांड को, तो हमें लगता है कि थोड़ा सा दिक्कत और परेशानी बढ़ जाएगी। लेकिन हमें लगता है कि बिहार के करोड़ों युवाओं का जो दुआ है, उनका जो प्यार है, हमें लगता है कि कहीं ना कहीं से अन्याय तो नहीं होगा। बाकी जो भी प्रक्रिया हो रही है अपने स्तर पर बढ़ रही है। यहाँ पे जज साहब का यही कहना है कि बिहार में लेके जाए इनको, और बिहार में जो फर्जी वीडियो जो बना था कुछ लोगों के द्वारा, उसमें इस चीज़ की संलिप्तता जांच की जाए कि मनीष कश्यप की संलिप्तता उसमें है या नहीं है। वीडियो बना है जिसमें मनीष कश्यप का कोई हाथ नहीं है, वीडियो में कहीं भी मनीष कश्यप की मतलब उपस्थिति नहीं है, कहीं से भी उसमें मनीष कश्यप नहीं है। लेकिन किसी न किसी आधार पर यह बताया जा रहा है कि मनीष कश्यप उस फर्जी जो वीडियो बना था, उस फर्जी वीडियो में मनीष कश्यप का मतलब ये जो फर्जी वीडियो जो जिसके बारे में बताया जा रहा है, इस पे मनीष कश्यप की संलिप्तता बताई गई जा रही है। लेकिन ये जो वीडियो बना है, जो वीडियो का जो स्क्रीनशॉट अभी देख रहे हैं आप लोग अपने स्क्रीन पर, ये यही वीडियो है जिसके जिस जिस में संलिप्तता का आरोप मनीष कश्यप पर लगाया जा रहा है। इसी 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 स्क्रीनशॉट जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसी वीडियो का आरोप लगा है। लेकिन इसमें कहीं से मनीष कश्यप है नहीं। हालांकि जो भी जांच प्रक्रिया है, तमिलनाडु कोर्ट ने भी कहा है, मदुरई कोर्ट ने, कि जाइए बिहार में और उस वीडियो का जांच करिए कि उसमें मनीष कश्यप का संलिप्तता है या नहीं है। फिलहाल थोड़ा सा निराशा वाला खबर है बिहारवासियों के लिए। बिहार के करोड़ों नौजवान जो मनीष कश्यप को जल्द से जल्द बाहर देखना चाहते हैं, उनके लिए थोड़ा इंतजार और बढ़ा है। बुधवार तक के लिए मनीष कश्यप को वहाँ के सेंट्रल जो जेल है मदुरई का, वहाँ सेंट्रल जेल में मनीष कश्यप को बुधवार तक के लिए न्यायिक हिरासत में जज साहब ने भेजा है। लेकिन हमें लगता है कि जो भी चीज़ है जो कल सुनवाई होने वाली है, कल तमिलनाडु पुलिस उसमें जो अर्जी डालेगी, यह यही देखने वाला मेन चीज़ होता है। जो सात दिनों के रिमांड के लिए और रिमांड के लिए सात दिन और रिमांड के लिए तमिलनाडु पुलिस अर्जी डालने जा रही है कल। वहीं देखना है कि जज साहब उसको डिनाई करते हैं कि एक्सेप्ट करते हैं। डिनाई करते हैं तो ठीक है, एक्सेप्ट करते हैं तो थोड़ा सा मुश्किल बढ़ेगी, थोड़ा सा इंतजार बढ़ेगा, लेकिन कहीं ना कहीं से जो कानून पर हम लोग विश्वास करते हैं, न्यायालय पर विश्वास करते हैं, न्यायालय की न्यायिक प्रक्रिया पर विश्वास करते हैं, संविधान पर विश्वास करते हैं, तो कहीं ना कहीं उनके जो भी जांच प्रक्रिया उनका हम सम्मान करते हैं। इंतजार तो रहेगा ही, क्योंकि कहा भी गया है कि भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं, उसी तरह न्यायालय में भी देर है अंधेर नहीं है। न्यायालय हमेशा न्याय करती है और न्यायालय सबूत से चलती है, किसी के भावनाओं से या किसी के झूठे दलील से नहीं चलती है। नहीं तो बहुत सारे न्यूज़ चैनल का माने तो वो तो कब का मनीष कश्यप को दोषी मान चुके हैं। यहाँ तक कि बहुत सारे एक बड़े नेता भी हैं बिहार के जो पहले मनीष कश्यप का बड़ाई करते थे, वही मनीष कश्यप वही तमिलनाडु में मारपीट खाई एक मजदूर के घर पे जाकर मिलने का काम करते हैं बिहार में, उसको पैसा भी देने का काम करते हैं, मदद करने का काम करते हैं और वहाँ से स्टेटमेंट भी देते हैं कि तमिलनाडु में बिहारियों को मारा जा रहा है। और अचानक अचा, अचानक रातों रात उनका बयान पलट जाता है और मनीष कश्यप इतना दोषी हो जाता है कि तीन सौ दो तक का मुजरिम ठहराने लगते हैं, खुद से खुद से ही जज बन जाते हैं और यहाँ तक कि उसको फांसी भी देने का भी डिमांड किया जाता है। ये कहीं ना कहीं से दुर्भाग्यपूर्ण है। अगर बड़े स्तर के नेता हैं तो बातें भी बड़ी होनी चाहिए, इस तरह की मतलब बातें नहीं होनी चाहिए, कोर्ट से ऊपर नहीं जाना चाहिए किसी को, मैं हूं या कोई भी हो। हालांकि कोई दिक्कत नहीं, हमें न्यायालय पर भरोसा है और हालांकि थोड़ा सा ये निराशा वाला खबर है, लेकिन मैं पूरे बिहार के नौजवानों से आग्रह करना चाहता हूं कि कहीं से निराश नहीं होना है। I support मनीष कश्यप का जो मुहिम आप लोग चला रहे हैं, हमेशा जो वीडियो को शेयर कर रहे हैं, अपना कमेंट दे रहे हैं, राय दे रहे हैं, सब चीज़ कर रहे हैं, एकदम कंटिन्यू जारी रहना चाहिए और कहीं से भी झुकना नहीं है। हम लोग को न्याय मिलेगा, निश्चित रूप से न्याय मिलेगा। और कहीं ना कहीं से जो भी न्यायिक प्रक्रिया वगैरह है उसमें हम लोग यहाँ अभी हम लोग पटना में हैं, सब लोग देख रहे हैं, सारी प्रक्रिया में हम लोग लगे हुए हैं। कानून का सम्मान करते हुए, कानून को साथ में लेकर, कानून को हाथ में लेकर कोई काम नहीं करना है। जय हिंद, जय बिहार।